एक तरफ मनोज तिवारी हैं, दूसरी तरफ उत्तर पूर्वी दिल्ली की दिल्ली की जनता है। मैं नहीं हूँ। मैं यह बात इसलिए कह रहा हूँ कि आप वहाँ के लोगों से जब बात करेंगे तो वो सांसद महोदय के काम से बेहद नाराज़ हैं। उनकी शिकायत यह है कि दस साल में मनोज तिवारी जी दिखाई नहीं दिए, लोगों के सुख दुख में खड़े नहीं हुए और वहाँ के लोगों की जो परेशानियाँ हैं, चाहे वो ट्रैफिक की समस्या हो, जलभराव की समस्या हो, डी डी ए की मनमानी हो, किसी भी चीज़ में सांसद महोदय जनता के साथ खड़े नहीं होते हैं। तो यह चुनाव जो है धीरे धीरे अब दो पार्टी के बीच में नहीं है, दो व्यक्ति के बीच में नहीं है, यह चुनाव एनडीए बनाम जनता हो गई है।
सर, कल प्रधानमंत्री का रोड शो था पटना में और भाजपा वाले लोग दावा कर रहे हैं कि ऐसा ऐतिहासिक रोड शो हुआ है कि लोग देखते रह गए और साबित हो गई बात।
अरे भाजपा तो प्रधानमंत्री जी के बारे में कुछ भी ऐतिहासिक बोल देती है। कल मैं भी सुन रहा था, बहुत सारे पत्रकार भी कह रहे थे कि पहली बार पटना में प्रधानमंत्री ने रोड किसी प्रधानमंत्री ने रोड शो किया है। तो प्रधानमंत्री जी नीम के पेड़ पे चढ़ जाएंगे तो फिर कहेंगे कि पहली बार कोई प्रधानमंत्री नीम के पेड़ पे चढ़े हैं। इस ये इस तरह से इतिहास नहीं बनता है। इतिहास तब बनता जब प्रधानमंत्री जी बिहार की जनता की जो मांग थी कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, उसको वो पूरा कर देते। और यह मांग जो है खुद उनके घटक दल के नेता श्री नीतीश कुमार जी ही कर रहे थे, तब इतिहास बनता है। इस तरह से इतिहास नहीं बनता है कि आज प्रधानमंत्री जी जो है नीम के पेड़ पे चढ़ गए, परसों जो है प्रधानमंत्री पीपल के पेड़ पे चढ़ गए। इससे इतिहास बनता है। इतिहास तब बनता है जब कोई आप ऐतिहासिक फैसला लेते हैं, जब कोई आप ऐतिहासिक निर्णय लेते हैं। और जिसको वो ऐतिहासिक बता रहे थे खुद उसके बारे में बोलना बंद कर दिए हैं। नोटबंदी को भी ऐतिहासिक बता रहे थे ना, तो जब नोटबंदी हुआ तो क्या कहा गया, काला धन समाप्त हो जाएगा। और इस बार के चुनाव में प्रधानमंत्री जी मंच से कह रहे हैं कि अंबानी जी और अदानी जी के पास काला धन है, इसका मतलब नोटबंदी ऐतिहासिक फैसला नहीं था। इस तरह से इतिहास नहीं बनता है।
एक दावा और किया है प्रधानमंत्री ने कि एक दावा और किया है प्रधानमंत्री ने कल कि भाजपा और एनडीए के कमिटमेंट को बिहार की जनता देख रही है, आर जे डी और कांग्रेस के तुष्टिकरण को भी देख रही है बिहार।
वही कमिटमेंट तो हम पूछ रहे हैं सर। कमिटमेंट था ना बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने का, क्या हुआ उस कमिटमेंट का? स्मार्ट सिटीज का क्या हुआ? जो जो सांसद गांव गांव अच्छा आप लोगों को याद होगा कि सांसद लोग गांव गोद लिए थे। तो मेरा आपसे आग्रह है, एक बार इस देश के लोकतंत्र के लिए, लोगों के लिए एक बार उन गांवों को जाकर के दिखा दीजिए कि जो जो गांव ये लोग गोद लिए थे विकास के नाम पर, वो विकास गोद में ही है कि जो है पैदल चलने।